सो गाइज़, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। जैसा कि आ, मैंने पिछले वीडियो में बात किया था एमसीक्यू क्वेश्चन के बारे में, वो क्लास ट्वेल्व का ही था, लेकिन वो आईटीईएस था। लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास ट्वेल्व का मीडिया एंटरटेनमेंट। किसका बात करने वाले हैं? मीडिया एंटरटेनमेंट का के बारे में हम बात करने वाले हैं और ये एमसीक्यू से रिलेटेड क्वेश्चन होगा। इसमें कुछ क्वेश्चन ऐसा होगा जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा और कुछ क्वेश्चन ऐसा होगा जो आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन नहीं होगा, लेकिन वन मार्क्स ही मिलेगा, उसमें आपको खुद से जवाब देनी पड़ेगी। इसमें आपका ऑप्शन दिया रहता है, उन्हीं में से आपको चूज़ करना होता है एमसीक्यू वाले में, और उस वाले में क्या होती है, आपको खुद से लिखनी पड़ती है, ठीक है। तो ये तो आपकी थी मीडिया एंटरटेनमेंट के बारे में कैसे कैसे क्वेश्चन होता है, ठीक है। लेकिन अब हम चलिए डायरेक्ट सिलेबस के ऊपर पहुंचते हैं, डायरेक्ट हम क्वेश्चन पेपर के ऊपर पहुंचते हैं, मॉडल सेट के ऊपर पहुंचते हैं कि पहला क्वेश्चन आपका दिया गया है एक नंबर में। पहला क्वेश्चन है कि the unit of a computer system which display the result is known as. कहने का मतलब है कि कंप्यूटर सिस्टम जो है तो जो आपको रिजल्ट देता है, जहां पे आपको परिणाम दिखता है, ठीक है, उनको हमको उसको हमको क्या कहते हैं? उसको क्या हम लोग सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट बोलते हैं, कि हम लोग मेमोरी यूनिट बोलते हैं, कि हम लोग इनपुट यूनिट बोलते हैं, या फिर हम लोग आउटपुट यूनिट बोलते हैं। देखिए कोई भी चीज़ अगर कोई भी कंटेंट आपको डिस्प्ले करता है तो डिस्प्ले करता है, इसका मतलब वो क्या है, वो आपका आउटपुट है, मतलब अंदर की चीज़ों को क्या करता है, वो बाहर करता है। क्या करता है? बाहर करता है। तो ये आपका कौन सा यूनिट हो जाएगा? आउटपुट यूनिट हो जाएगा। अब आउटपुट में बहुत सारा हो जाएगा, जैसे आपका प्रिंटर के बारे में बात कर लीजिए। किसके बारे में बात कर लेते हैं? प्रिंटर के बारे में बात कर लेते हैं। प्रिंटर क्या करता है? सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में चेंज करता है, बदलता है, तो वो भी एक तरह का आउटपुट डिवाइस है। प्रोजेक्टर है, प्रोजेक्टर क्या है, वो भी आपका आउटपुट डिवाइस है। नहीं, बहुत सारा एग्जांपल है, ईटीसी कर देते हैं। तो यहाँ इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो बेसिकली वो कौन सा हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा आउटपुट यूनिट, याद रखिएगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि a kilobyte is equivalent, a kilobyte is equivalent यानी एक किलोबाइट डॉट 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 के बराबर होता है। क्या 100 बाइट के बराबर होता है, 10 बाइट के बराबर होता है, 1024 बाइट्स के बराबर होता है, या 500 बाइट्स के बराबर होता है? तो एक किलो बाइट जो होती है, एक किलो बाइट मतलब वन के बी, क्या मतलब वन के बी, वन के बी, वन के बी बोले तो एक किलो बाइट, तो एक के बी किस कितने बाइट के बराबर होता है, दस सौ चौबीस बाइट के बराबर होता है। ठीक है, दोस्त सबको भी शेयर करते जाइएगा, दोस्त सबको क्या करना है, शेयर करते जाना है, ताकि बच, वो बच्चे भी सीख ले जि, जिसके पास ये चीज़ अवेलेबल नहीं हुआ है, क्योंकि यहाँ पे तो कोई आपका।
चलिए, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, what are the types of parts of speech. देखिए इसमें कुछ क्वेश्चन आपको ग्रामर से देखने को मिलेगा, तो उसको भी ध्यान में रखना है। छोटा मोटा क्वेश्चन आएगा। What are the types of parts of speech, मतलब पार्ट्स ऑफ स्पीच कितने प्रकार के होते हैं, कितने टाइप होते हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच के। तो पार्ट्स ऑफ स्पीच कितने होते हैं, आठ होते हैं, याद रखिए कितने होते हैं, आठ होते हैं। नाउन, प्रोनाउन पढ़े ना, ये चीज है, ये आपको आठ प्रकार के होते हैं, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the origin of X Y Z in Maya. कहता है कि माया में एक्स वाई जेड का मूल्य स्थान क्या होता है। तो माया में जो मूल्य स्थान होता है एक्स वाई जेड का, वो होता है बी नंबर, यानी जीरो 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 होता है। कैसे होता है, जीरो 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 होता है। ये चीज, ये चीज आपको देखने को मिला, ये माया का है। असल माया जो है ना, माया एक तरह का सॉफ्टवेयर है, ऑपरेटिंग, ऑपरेटिंग सिस्टम है, बहुत जल्द ये आप हम लोग के बीच आने वाला है। और माया जो है, ये माया आपका जो है ना, ये विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम धीरे धीरे हटेगा और माया ही आएगा, क्योंकि माया जो है ना एक तरह का ऑपरेटिंग सिस्टम है और इसके अंतर्गत क्या होती है, कोई भी वायरस जो हो, हो मतलब वायरस जो होती है वो होने नहीं देता है ये माया सॉफ्टवेयर ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। इसीलिए आप ज़्यादातर माया का ही यूज़ करेगा। और माया जो है ये आपका अबंटू से है, अबंटू जो है वो आपका लिनक्स से है, ठीक है। चलिए, जैसे आईसीटी लैब में देखा होगा सब में अबंटू सॉफ्टवेयर का ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज़ किया गया है, नहीं तो चलिए, तो इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर हो जाएगा, राइट। इसके बारे में डिटेल से हम समझाते हैं, लेकिन बोर्ड पे समझाएंगे, इस पे तो हम बता नहीं पाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, which three axes are used in Maya software. मतलब कहता है कि माया सॉफ्टवेयर में कौन से तीन अक्ष का उपयोग किया जाता है। सीधी सी बात है, माया में जो यूज किया जाता है वो एक्स वाई जेड का किया जाता है। किसका किया जाता है, एक्स वाई जेड का किया जाता है। किसका किया जाता है, एक्स वाई जेड का किया जाता है। किसका किया जाता है, ये हो जाता है आपका एक्स, ये हो गया एक्स, ये हो जाता है वाई और ये हो जाता है जेड, एक्स वाई जेड का क्या जाता है, राइट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है सिक्स नंबर में, which of the following can be a barrier to active listening. यानी कहने का मतलब है निम्नलिखित में से कौन सा सक्रिय श्रवण में बाधक हो सकता है, ठीक है, अनुकूलन हो सकता है। तो इनमें कहता है कि अगर हिंदी देखा जाए तो इसमें लिखा हुआ है शोर वातावरण, स्पीकर के साथ आंख से संपर्क न बनाए रखना, ये होगा, ध्यान ना देना ये भी होगा, उपरोक्त सभी सभी होगा। कहने का मतलब है कि अगर बाहर में पूरा वातावरण होगा तो दिक्कत कर जाएगा, नहीं करेगा, बाधा डालेगा। तो बाधा कौन कौन डालता है, बाधा, या बाधा का मतलब बाधा है, समझ लीजिए, बाधा डालता है। तो अगर जोर जोर से शोर करेगा तो उससे भी आपको बाधा पड़ेगा। अगर बाय चांस बगल में पढ़ रहे हैं, बाहर में अगर हल्ला करेगा तो इससे दिक्कत हो जाए, हो जाएगी, नहीं तो शोर वातावरण, इससे आपको ये सही है, इसके हिसाब से ये बाधा डाल सकता है, ये सही है बिल्कुल। कहता स्पीकर के साथ आंख से संपर्क न बनाए रखना, ये भी है, नहीं। उसके बाद देखिए ध्यान न देना, ठीक है। उसके बाद उपरोक्त सभी, ये क्या हो जाएगा आपका, ये उपरोक्त सभी हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, उपरोक्त सभी हो जाएगा, राइट।
चलिए अगला क्वेश्चन है what are the characteristics of an ideal message. कहता है कि एक आदर्श संदेश की विशेषताएं क्या है? कहता है क्लियर, कंसीस या एक्यूरेट या ऑल ऑफ the above. तो आंसर कौन सा हो जाएगा आपका? ऑल ऑफ the above हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which software is used for texturing in Maya software. कहने का मतलब है कि माया सॉफ्टवेयर को टेक्सचरिंग के लिए कौन से सॉफ्टवेयर की मदद लेते हैं? तो हम लोग किसकी मदद लेते हैं? फोटोशॉप का लेते हैं। ध्यान ध्यान रखिएगा, किसका लेते हैं हम लोग? फोटोशॉप का लेते हैं। ये जो है ये सब एमसीक्यू क्वेश्चन है, आपका ऑप्शन दिया गया है और काफी इंपॉर्टेंट सब क्वेश्चन है, इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है what is the full form of C M Y K in computer. मतलब कहता है सी एम वाई के का पूरा नाम क्या होता है? तो मैं बता दूं सी एम वाई के जो है ना, ये प्रिंटर के अंदर कलर आती है। आप देखे होंगे एक प्रिंटर है, प्रिंटर के अंदर चार कलर रहता है। क्या होती है? एक प्रिंटर आता है इस तरह से, इस प्रिंटर के अंदर एक कलर यहाँ रहेगा, यहाँ रहता है और यहाँ रहता है, तीन इधर रहेगा, एक यहाँ रहेगा। यहाँ आपका ब्लैक रहता है, नहीं यहाँ आपका जो होता है ये आपका सियान रहता है, सी वाई एम के एम वाई के। मतलब कहने का मतलब है सी से सी से मतलब होता है सियान, एम से मतलब होता है मेजेंटा, वाई से मतलब होता है येलो एंड के से मतलब होता है की। की को हम लोग क्या बोलते हैं? ब्लैक बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम लोग? की को ब्लैक बोलते हैं, याद रखिएगा। तो सियान जो होती है वो सियान आपका कौन सा कलर होता है? सियान आपका बैंगनी कलर हो जाएगा और मेजेंटा जो हो जाएगा वो आपका हल्का लाल टाइप का होता है, मिठिया टाइप का जो बोलते हैं, और येलो तो येलो होता है, की मतलब ब्लैक ब्लैक, तो चार कलर होता है, राइट। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ देगा आरजीबी, यही अगर पूछ देता कि आरजीबी का पूरा नाम क्या होती है कंप्यूटर के अंतर्गत, तो क्या जवाब देते? तो आरजीबी अगर पूछता तो आरजीबी में हम डालते आर जी बी, बी से ब्लैक, यहां से क्या हो जाएगा आरजीबी, यहां हो जाएगा ब्लैक, क्या हो जाता है आपका ब्लैक हो जाता है, याद रखिए इसको, ठीक है। तो आरजीबी जो कलर होती है ना, ये आरजीबी कलर जो भी कंप्यूटर के अंदर कोई भी डॉक्यूमेंट रखते हैं, डॉक्यूमेंट में कंप्यूटर के अंदर ही आपको अगर सेव रखनी है तो आप आरजीबी सेलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आपको प्रिंट करना है तब आप सी एम वाई के को सेलेक्ट कर लीजिएगा, राइट। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं। तो इसका आंसर कौन सा था? ए नंबर इसका आंसर है, याद रखिएगा। रट लो भाई, रट लो, सब कोई रट लो इसको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दस नंबर में, कहता है how many different parts of speech are there. कहने का मतलब है कि पार्ट्स ऑफ स्पीच कितने भेद होते हैं, तो सीधी सी बात है, बच्चे से पढ़ा होगा, कितना होते हैं? आठ होता है। कितना होता है? आठ होता है, याद रखिएगा, रट जाइए इसको, घोर के पी जाइए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, which hot key is used for vertex mode. ठीक है, कहता है कि वर्टेक्स मोड के लिए किस हॉट की का उपयोग किया जाता है, किस हॉट की का उपयोग किया जाता है, तो किसका कल करते हैं हम लोग? एफ नाइन का करते हैं, फंक्शन की एफ नाइन है, राइट, याद रखिएगा, रट जाइए सबको, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है identify the object in the sentence the children played football. हम इसका हिंदी आपको बताते हैं। कहता है वाक्य में वस्तु की पहचान करें। बच्चों ने फुटबॉल खेला, बच्चों ने फुटबॉल खेला, बच्चे, बच्चों ने खेला, खेला कौन सी खेला? फुटबॉल खेला। बच्चे ने क्या खेला? बच्चों ने फुटबॉल खेला, फुटबॉल। आंसर कौन सा हो जाएगा? आंसर हो जाएगा फुटबॉल, याद रखिएगा, ठीक है। तो तेरह नंबर में जो क्वेश्चन हो जाएगा, तेरह नंबर क्वेश्चन है which of the following is not a parameter to describe an individual personality. मतलब कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक वर्णन करने के लिए एक पैरामीटर नहीं है, व्यक्ति का व्यक्तित्व, आत्मविश्वास सबसे अच्छा कौन सा हो जाएगा? आत्मविश्वास, याद रखिएगा इसको, ठीक है, आत्मविश्वास। चौदह नंबर क्वेश्चन बढ़ते हैं, which hot key is used to print preview in spreadsheet. Spreadsheet आ गया, देखिए स्प्रेडशीट हमने एक वीडियो बनाया था एक्सेल का। एक्सेल को हम लोग क्या बोलते हैं? एक्सेल को ही बोलते हैं हम लोग स्प्रेडशीट प्रोग्राम। किसको बोलते हैं? एक्सेल को ही हम लोग क्या बोलते हैं? स्प्रेडशीट प्रोग्राम बोलते हैं। तो ये क्वेश्चन कहता है कि प्रिंट प्रीव्यू मतलब प्रिंट करने से पहले हमको देखना है, तो इसका शॉर्टकट की क्या होता है? तो इसका शॉर्टकट की होता है कंट्रोल प्लस पी। क्या होता है? कंट्रोल प्लस पी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन होता है आपका पंद्रह नंबर में, what is the shortcut key to underline text in a spreadsheet. चाहे आपका स्प्रेडशीट रहे, चाहे आपका वर्ड प्रोसेसर रहे, चाहे आपका पावर पीएनटी रहे, सबका एक ही शॉर्टकट की होता है अंडरलाइन के लिए कंट्रोल प्लस you. कौन सा होता है? कंट्रोल प्लस यू, याद रखिएगा। दूसरे को शेयर करते दीजिए इसको, जो है ना देख करके दूसरे को शेयर कीजिए, क्योंकि यहाँ कंपटीशन नहीं है। यहाँ क्या है एग्जाम में, इस एग्जाम में कंपटीशन नहीं है, सबको पास करना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, अच्छा ये जो क्वेश्चन थी यहाँ तक, यहाँ पंद्रह क्वेश्चन जो है वो आपका एमसीक्यू था। कितना था? मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन था। इसमें आपको जवाब देना था, इन्हीं में से आंसर आपका ऑप्शन दिया रहा था, उन्हीं में से आपको कोई एक चूज करना था। तो ये आपका पंद्रह मार्क्स का था, आपको मिल गया, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट आपका इसी जगह आता है ऑब्जेक्टिव। ये भी आपका ऑब्जेक्टिव वो भी था, ये भी था, फर्क इतना है कि उसमें ऑप्शन दिया जाता है, इसमें ऑप्शन दिया नहीं रहेगा। तो यहाँ क्वेश्चन आपसे पूछा है कि थ्री डी का पूरा नाम क्या होता है, पहला क्वेश्चन, ये जवाब देना आपको, ऑप्शन नहीं है। तो थ्री डी का पूरा नाम क्या होता है? तो हम लोग मूवी वगैरह सब देखते हैं थ्री डी, थ्री डी, इसका मतलब थ्री डायमेंशनल। तो हम यहाँ आंसर लिख दिया बगल में, इसका पूरा नाम क्या होता है? थ्री डायमेंशनल होता है, याद रखिएगा, थ्री डायमेंशनल होता है, याद रखिएगा, क्या हो जाएगा? थ्री डायमेंशनल होता है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है what is default view port in Maya. कहता है माया में डिफॉल्ट व्यू पोर्ट कितने हैं? तो माया के अंदर दो व्यू पोर्ट है, कौन कौन है? दो है। पहला आता है आपका लेगेसी डिफॉल्ट व्यू पोर्ट, दूसरा होता है legacy high quality view port. तो याद रखिएगा दो होता है, कितना होता है माया के अंदर?
व्यू पोर्ट कितना होता है? दो होता है, याद रखिएगा। ऑब्जेक्टिव में दो लिख दीजिएगा। आप नहीं भी नाम लिखिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सिर्फ़ दो लिख दीजिएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीन नंबर में how many punctuation marks used in English, ये थोड़ा सा ग्रामर का आता है। तो अंग्रेज़ी में कितने विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? तो अंग्रेज़ी में कितना क्या आता है? पाँच क्या आता है। कितना क्या आता है? पाँच, सॉरी चौदह क्या आता है। कितना क्या आता है? चौदह किया जाता है, याद रखिएगा। अंग्रेज़ी में कितना क्या आता है? चौदह। कितना रखेगा? चौदह रख, चौदह होता है, ठीक है। कहता है how many vowels are the there in English alphabet, मतलब अल्फ़ाबेट के अंदर भावेल कितने होते हैं? पाँच होते हैं, याद रखिए। कितना भावेल होते हैं? पाँच होता है। सेमी भावेल यहाँ ज़रूरत नहीं है, यहाँ सिर्फ़ पाँच होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Write the full form of R RAM and ROM. थोड़ा सा टाइपिंग में मिस्टेक हो गया है, रैम में बड़ी है ए लगेगा, ठीक है, इसमें भी लगेगा। तो रैम और रोम में क्या डिफिनेशन क्या है, सॉरी फुल फॉर्म क्या है? तो फुल फॉर्म रैम का पूरा नाम होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी और रोम का होता है रीड ओनली मेमोरी। ये सब में आपको एक एक नंबर मिलेगा, राइट। फिर कहता है अगला क्वेश्चन है which contains one or more worksheet what is a called, मतलब कहना का है जिसमें एक या एक से अधिक वर्कशीट होते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं? वर्क बुक बोलते हैं। अगर मेरा एक्सेल का वीडियो देखा होगा तो वहां आपको समझ में आ गया, तो क्या होता है? वर्क बुक होता है। फिर कहता है कि what is the shortcut key to bold text in spreadsheet. Spreadsheet में बोल्ड करने के लिए शॉर्टकट क्या क्या होता है? कंट्रोल बी होता है। तो ये आपका क्वेश्चन पंद्रह क्वेश्चन एमसीक्यू था और इधर आपका आठ क्वेश्चन क्या हो गया? ऑब्जेक्टिव टाइप का हो गया, यानी तुमको हम बता दिए पंद्रह आठ कितना हुआ? तेईस क्वेश्चन आपको हमने प्रोवाइड करवा दिए। इसको आप याद रख लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से बहुत क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा ऑब्जेक्टिव में, ठीक है। तो अब बात आती है सब्जेक्टिव क्वेश्चन की। जैसे सब्जेक्टिव क्वेश्चन है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होगा, फिर कुछ आपको लॉन्ग टाइप क्वेश्चन आंसर देखने को मिलेगा। देखिए लॉन्ग क्वेश्चन जो होगी आपको दो क्वेश्चन होगी और आपका जो है ये क्वेश्चन जो होगा शॉर्ट आंसर क्वेश्चन जो होगा वो आपको तीन ठो देना है, ठीक है। तो ये आपकी क्वेश्चन थी। तो ये सब हम नेक्स्ट वीडियो में लेकर के आएंगे। और आप अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दूसरे को शेयर कीजिए। यहाँ कंपटीशन नहीं हो रही है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, दूसरे को भेजिए, दूसरे को भी पढ़ने का मौका दीजिए, दूसरे को आप भी हौसला अफजाई कीजिए, ठीक है। फिर हम नेक्स्ट वीडियो लेकर के आएंगे, तब तक के लिए शुक्रिया।